प्रभाव बना रहता है ऐसा देखा जाता है कि जिसके उपर नो ग्रहों की गिर्पा हो जाए उसके जीवन में सभी प्रकार के सुख संसादनों में व्रिद्धी होती जाती है और दूसरी तरफ अगर नो ग्रहों की कूद रिष्टी हो जाए तो जीवन में तमाम प्रकार के संकट, दुख और तकलीफों का सामना करना पड़ सकता है आईए आज हम आदको नो ग्रहों के बीज मंतर का जाप सुनाएंगे जिसे सुनने मातर से ही नो ग्रहों की अनुकूलता प्राप्ठ होनी शुरू हो जाती है और मनुष्य के जीवन में किसी भी प्रकार का अभाव नहीं रहें ओम्षमुम्षनिष्यराये नमहें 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 ओम्शमुम्शनिष्यराय नमह ओम्शम्शनिष्यराय नमह ओम्शमुम्शनिष्यराय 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 नमह ओम्शमुम्शनिष्यराये नमहे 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 ओम्शम्शनिष्यराये नमहे ओम्शम्शनिष्यराये नमहे कर दो